हेलो फ्रेंड फेमस टीवी सीरियल अनुपमा के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि वनराज की चाहतों को अनुपमा ठुकरा देगी और दिखाएगी उसे शीशा और अनुपमा को मिलेगी नई रहा तो उसी उमीद में समल उठेगी अनुपमा जी हां दोस्तों सही सुन रहे हैंे हम बात कर रहे हैं स्टुपर हिट टीवी सीरियल अनुपमा की जिसमें माया ने अनुपमा की जिंदगी में पूरी तरह तहसनہस कर दी है और आग लगाने का काम पूरा करके गई है और इसी के साथ अनुपमा की जिंदगी तबा कर दी है माया ने माया ने अनुपमा से उसकी बेटी छीनी तो है ही और साथ ही साथ अनुज और अनुपमा के प्यारे से रिष्टे और सारी खुशियों को भी छेन ली है और अब अनुपमा पड़ चुकी है तनहा और अकेली क्योंकि एक तरफ अनुछ तो उसकी जिन्दिगी से दूर जा चुका है और दूसरी तरफ अनुपमा को कोई भी अपना नहीं दिखाई देने वाला है वही वनराज इसी बात का फाइदा उठाते हुए अनुपमा को दुबारा से अपनी लाइफ में ले जाने के लिए अपने साथ लेने आएगा लेकिन वही अनुपमा वनराज को देगी करारा जवाब और उल्टे पाउं भेज देगी उसको वापिस खाली हाथ और नहीं जाए वनराज के साथ उसके घर परिवार में वो साफ साफ इनकार कर देगी उसका हाथ थामने से अब अनुपमा ने लेने वाली है अपनी लाइफ का बड़ा फैसला और करने वाली है अपनी जिन्दगी में अकेले ही सफर और अनुपमा के इस सफर में अनुपमा का मार्ट तक करने के लिए एक लेडी आने वाली है जो कि अनुपमा की जिंदगी में खुशियां लेकर आएगी और दुबारा से जीना सिखाएगी और अनुपमा को फिर से एक नई अनुपमा भी बनाएगी और वो लेडी कोई और नहीं बलकी होगी खुद अनुपमा की ही मा जो बने उसके इस सफर में उसकी हमसफर तो वहीं दूसरी तरफ कपाडिया फैमली में अब अनुपमा और अनुच के पीट पीछे घर को कंट्रोल करने कपाडिया बिजनिस को कंट्रोल करने और पाखी को कंट्रोल करने की पूरी कोशिशे करते नजर आने वाले हैं अंकुष बर्खा और अधिक तो फ्रेंड आप सब कितने एक्साइटेड हैं इस इंटरस्टिंग ट्विस्ट एंड टर्न्स को सीरियल में देखने के लिए हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना ना भूलें तो फ्रेंड टीवी सीरियल के ऐसे ही लेटिस अपडेट के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें